हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू डॉल्फिन अपलाइन सेनल आप सभी का हुकूब स्वागत है हमार यूट्यूब चैनल में दोस्तों जैसे कि आप जहनते हो हम आपके लिए कुछ ना कुछ नहीं आ लेकिया आते हैं कुछ ना कुछ मार्किट में नहीं पॉचनरीटी लेते हैं अपके लिए तो जैसे यह ना के लिए लेकिया है सेफैड पउसे फील और एपर प्रोड़क देखा होगा है कि चंट पो बना को भना एंड़ Cakeu कोई तरीकल आप इन्दर जूपवसपील कर सकते वह और यह अभी मारकिट में सबसे ज्याद़े चलने वाला है'S把它 है मार्किट में और सबसे ज्यादा पसंद करते लोग इसको छोटे बच्चे भी रेते वह भी पसंद करते बड़े लोग यह भी पसंद करते आप देख सकते हो इस टैप का पाउंच जो मार्कित में पांच उट में बीगता है पूरा सेपट पाउंच हर एक फ्लेवर का अलग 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 इसका कितने इसमें मुना पाए तो ए सब चीज की पूरी डीटेल हमें वीडियो के अंदर आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों तो आप पूरी वीडियो को स्टार्ट से लेके एंट तक की जरूर देखिए जिससे अगर आपको प्लानिंग है या आपके नियरेस कोई दोस् जाना कमा से हो तो चार से पांच आठ दिन के अंदर पूरी मसीन का पेसा आप निकाल सकते हो दोस्तों तो वीडियो स्टार्ट से लेके एंट दिर किये जिससे आपको ज्यादा डीटेल्स नोटिपिकेसिन लेके कैसे बिजनेस करना है आपको और इसको कैसे मार्कित में छो और उसका नाम आएगा यह पांच लेता है इसके अंदर मर्पी भी पांच रुपया लिखी है और बेश्ट बिपोर भी लिखी है कितने टाइम तक यह फ्लेवर आपका अच्छा रहेगा या आपको कोई लिखाने का या कोई शिक्का मारने का कोई जरूरत नहीं है इसके अ इंदर जो मट्रियल जाएगा उसका कोस्टिंग होगा 70 पेसा 70 पेसे का मट्रियल जाएगा 80 पेसे का यह पांच है दोनों का मिला के एक रुपया 50 पेसा मैक्सिमम आप इसके अंदर लेबर चाज और खर्चा जो लेंगे तो 10-15 से मैक्सिमम बीस पेसा जोड़ लो एक रु यह इसा पांच बेशता है उसके पास आप जाके इसको तीन रुपय में सेल कर सकते हो बल्क में 200-500 पीस का पूरा बल्क आपके पास से उठा लेंगे वो लोग आपको बेचने हैं उनको तीन रुपय में एक पांच पे आपको एक रुपीए 30 पेसे का प्रफिट होईगा व और वन टाइम में चार अलग-अलग फ्लेवर भी फील कर सकते हैं अगर आपको एक चारो में एक ही फ्लेवर लगाना है तो एक ही लगा वो इश्यू नहीं है बट आपको अलग-अलग चारो लेना है जिसे कि इसमें आपने मेंगो लिया इसमें लीची लिया इसमें ब्लू कब अगर कि detecting अतल आप न्यापने काूनस अंग्त acerल कि अवरी संग प्रिक्शल कर सकते हो अगर आप तो डिन में क्याँ अपनी प्रोपि यह प्रिएंव सकते हो twoKI अपकं एकि अश्वा को टीरी धेर तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट से लेके एंटर देख सकते हैं पूरी डिटेल आपको बताने वाले इसको फ्लेवर भी हम आपको बता के बनाएंगे यहां पर फ्लेवर अमने सुगर चीनी सब रखा हैं तो यह सब आपको यह वीडियो में बताएंगे दोस्तों सबसे पह पानी फ्लेवर में जो जाड़ा रेता है यह इस सब का फ्लेवर है शुकोल भलडर इसका प्यक्ति रूपिया फो प्रहाँ इसका प्राइज सथम्म एक सब्णक तोटल आपको मेकिंग होगा बनेगा 40 लीटर का मट्रियल इसमें से मैक होगा 40 लीटर क्योंकि चीनी आप 7 कीजी डालेंगे तो घट आइटम हो जाएगा इसलिए 2 लीटर लेस होगे 40 लीटर का पो घट आइटम बनेगा इसके लिए आप इसका खुद का मेकिंग कोस्ट भी गिन सकते हो कि उसमें से कितना पाउंस गिरेगा टोटल 40 लीटर आपको मट्रियल बनेगा तो चलिए दोस्तों आपको इसका प्रोडक्शन करके बताते हैं इसको कैसे करना है आपको अभी हमारे पास बड़ा बावल नहीं है इसलिए हम चोटे पानी से यूज करेंगे अभी 30 लीटर पानी यूज नहीं करेंगे लेकिन आपको एक साथ 30 लीटर का बड़ा टॉप पानी डाल देना है उसके अंदर यह सब मिक्सिंग करना है अभी हम मिनिमूम एवरेज में स्टार्ट करेंगे आपको सबसे लिए बावले इसक पानी डाला है इसके अंदर अभी इसके अंदर यह चीनी डालेंगे 7 kg चीनी है साथ किलो चीनी है इसके इसके अपने को कोई और चीज नहीं डालना है पिवर सुगर से बेस्ट क्वालिटी बनाना है क्योंके दोस्तों यह चीज सब्सक्वाद क्याऻ़ें दोस्तों इसलीं आपने को कॉट्वर सब्सक्राइँ दोस्तों इसले हम आपको जो भी बताएंगे का जिसका साइड इफक्ट कुछ ना हो दोस्तों फिक आपने 7 kg आप देख सकते हैं बूरा इत चीनी डाल दी आमने अभी इसका जो में आभन भीक सेसन्स नजट जो मैंने आपको बताया मेंगो अलफांसो मेंगो है अब क्वस्केरी अपने सुनाओगा आलफांसो मेंगो है अभी इसके अंदर हम दाल देंगे पाउडर लीं यह देखिया? एक बार पीए गन आदमी दुबारा माजा फ्लेवर नहीं पियेगा, दोस्तों, वो हमारा guarantee है, अगर आप ऐसे फ्लेवर लुग से तेस्ट कर गया, तो दुबारा माजा टेस्ट नहीं करेंगा इतना बेहतरीन टेस्ट है फ्लेवर का इसका पाउडर है यह भी डाल देना है साथ में अभी हम इसको यहाँ पर हमने मिक्चर मसीन है जो मसीन के साथ फ्री में देते है कस्टमर को इसके अंदर मिक्चर में अपने को बावल को रख देना है इसका स्टीक है इसका स्टीक एसे लगा देना इसका दो स्टीक आएगा दो टन से घुमेगा जिसे इंस्टांट आपका फ्लेवर अच्छे से बड़ी आ मिक्स हो जाएगा दोस्तों अब इसका मोटर स्टाइब करेंगे यहां पर इसका स्विस्ट लिया गया ए बंद करें चालो पर आप बश्रेवाद यह तरीकट चालो आप देख सकते पूरा फ्लेवर तोड़ गोर्वाविन देख थे फोड़ा पास जूम करके दिखाए इसका फ्लेवर मिक्स हो रहा है ते तो अब देख सकते हैं यहां पर आपने फ्लेवर मिक्स करने डाल दिया है उसी तरह के आपको जो भी फ्लेवर पील करना है लिच्ची है तो लिच्ची का इसेंस आएगा दूसरा फ्लेवर तो दूसरा इसेंस आएगा मसीन के साथ हम दोस्तों यह जो पाउंच रहते हैं यह दोजार पाउंच आपको फ्रीमे देंगे मसीन के साथ में और दोजार पाउंच में जितना लिक्वीड आपको भरेंगे आप जो भी फ्लेवर अमारे से मांगेगे जैसें मैंगो लिची पाइनेपल ओरेंज ब्लूबेरी फुदीना मसाला ए दोस्तों आपको जितना पाउंच ची है दसेजार बीसेजार जो भी ची आप कॉंटेक्टी में मंगा सकते हो उन्से पाउंच तीक है अब देख सकते हो यह पे फ्लेवर बंद रहा है अभी इम इसको बंद करके चेक करेंगे थोड़ा लाओ तो तभी थो चेक करेंगे इसम तो बाउल ले ले हैं अभी यह बाउल में हमने पंदरा लीटर नॉर्मल वोटर भराया आप देख सकते बुरा नॉर्मल वोटर है पंदरा लीड इसके अंदर हमने जो मट्रियल बना यह उसमें से पांच लीटर डालेंगे इसलिए बीस लीटर का बाउल हो जाएगा फिर दूसरा आपको 15 लीटर डाल के ले टोटल मट्रियल आपका 40 लीटर का हो जाना चाहिए फोटी लीटर का ठीके आपको एक साथी पहले बनाने हमारे पास पेस नी है इसलिए वह इससाब से बनाया है इसमें डालिया ते पांसो मेल जग है हमें गिनके 10 जग डालेंगे इसके अब इसमें हम 10 जग डालेंगे इसका 500-500 मिलका है दस बाउल डालेंगे इसमें इसमें फोल्डिंग यह भी ऐसे फोल्ड हो सकता है आपको फाता नहीं है भरने में तो थोड़ा फोल्ड कर देने का इसमें अब इसमें यह पने पैसी फाता है नहीं है जाएंगे वकाश्चा है यह पीज़्ड कर दूदा यह बाउलेंगे इस यह में प्लेशन आपको राता है यह थोग कर दो ज़ाएंगे यह दोग नहीं है इसलिए पूरा बाउल अपना 20 लिटर का हो गया कम्पलेट है अब इसके अंदर हम इसके अंदर डालेंगे इसको अब देख सकते हैं यहां पर यह पूरा खूल जाएगा पूरा ना कि देंदर इसके अंदर एक साथ आप तीन बाउल चार बाउल भी रख सकते हो चारो फ्लेवर का अलग लग चार बाउल कमने स्पेस दिया इसका स्टोर दिया है आप स्टोर में इसको रख सकते हो चारो चार यह पाइप उसको लगा देना है उसके अंदर चो लाइनिंग है अब अभी चारो चार में एक की लाइन लगा देते हैं मैंगो काई अबלי इसका हम ढकन ढक देंगे अंदर चौँ अ क्हिसा हो गया लोग और निलगना है वन सेट अप मशीन है कोई पील चीज भार नहीं जायगा अपका इसके अंदर चे यह पुरा वन सेट अप मशीन है आप देख सकते हैं पुरा लाओ ली बाटली लाओ अब हम इसको थोड़ा लाइन में ले लेंगे मैंगो का फ्लेवर पहले हमना पानी पानी डाला गा इसले भी पानी आ रहा है नीचे पेडल है इसका देखिए यह पेडल दबाएंगे तो निकलेंगा इसमें से देखिए आपको आपको लाइन करो ने ले लेंगे भी पानि या रहा है देखो फहले पानी से हमने चेक किया हो और पहले पानी आ रहा है तो पर मैंगो चालू हो गिया ना मैंगो लाइन था वह भी मैंगो स्टार्ट हो चुका है अब इसमें आपको प्रोडक्शन करके पाउंच बना के बताएंगे इसके अंदर दोस्तों ठीक है अब हमने इसमें यहां पर प्रोडक्शन चालू करवा दिया देख सकते हो पुरा फ्लेवर तो अंदर डाल दिया भी आपके सामने बट अब यह बाकी का फ्लेवर जो बच्चा है पांच लिटर बच्चा हुआ है यह दूसरा पंतरा लिटर डालेंगे उसके अंदर डाल देन इस अंदर फिल करना है यहां पर कैपिंग मशीन आपको सिलिंग शेल के लिए उसका बच बनाब where up rap चंष साल के लिए एक पीने टॉड़ेंगे तो भी टांडा चिल्ड खोलेंगे तो भी टाइम पे खुलेगा इसका कुल क्क यह श्ड़ का चौब कर देकिया तो के ऩहां, इससा नबी सेखेंगर सुझाना है, जासे ओधेशा na यह रही सकतर कुल革ा एक के तुम कर देना है, यह ति AllinAS कि आपको भी था डेना है प्रोडक्षण के लिए यहां पे चोड़ देना है एक वंद़ यहां पर बैट के दस-दसपीश का पेकेट बनाता रहेगा अपको अब देख सकते पुरा अ को देंगे मसीन की ऊढब अद्गे ऊड़िए दोस तो दोस्तों गर आपको अच्छी लगी तो इसको एक बार लाइक कीजिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एसे नहीं नहीं प्रोड़कम रोज सब्सक्राइब अबाएगा तो निकलेगा पेडल छोड़ेंगा तो रुख जाएगा तेखिए इसमें अगर आपको टाइमिंग सिस्टम बलाना है टाइमर वाला कि भाई आपको ने 100 ml सेट किया तो टाइमिंग सिस्टम डालना है तो हम इसमें डाल देंगे आपकी रिक्वाइमेंट के ओपर क्योंकि किस्टमर को ही रिक्वाइमेंट करता है कि भाई आपको टाइमिंग सि किजिए दोस्तो थेंक्यों पर वच्छिंग और वीडियो